आज मंडी में युवा कॉंग्रिस की तरफ से आयोचित के जो रहे यंग इंडिया की बोल सीजन थी की राज़िस तरिया प्रतियोगिता का आयोचित क्या गया जसमें पूरे प्रदेश से आई शुवा प्रति भागियों ने भाग लिया कारिकर्म के प्रदेश प्रभारी सहच पाल बरा ने बताया कि ये कारिकर्म शुवा कॉंग्रिस द्वरा लगातार तूसरे वर्ष में सीजन 3 के रूप में सफलता पुर्वक आयोचित हो रहा है युवा साथ्यों द्वरा देश प्रदेश और स्थानी मुद्दों पर अपने विचार रखने और आम जन्मानिस की समस्याओं को आगे लाने की यह एक बहुत ही अच्छी पहल है जो युवा कॉंग्रिस द्वरा शुरू की गई है इसके लिए हम कॉंग्रिस पार्टी और शुवा कॉंग्रिस के शुषने तृत्व के धन्यवादी है जिन्होंने शुवाओं को एक अलग तुरह का और नए तरीके माध्यम प्रदान किया रख सकते हैं पर वो उनके पास को जरिया नहीं था अपनी अवाज अपने से बार निकालने का और उसके रिगार्डिंग यह प्रोग्राम मों लिखा गया और यह पूरे और इंडिया में होता है जैसे पहले जिलास तर पर फिर पापना स्टेट स्टर पर जैसे यह माचल मे आज हमने उर्जिंदर को स्टेट स्पोक्सपर्सन चेंपियन निकाल दिया है और इसके बाद इनकी सक्रीटनी होगी वह दिली में बारां तरीक को उसके बार नैशनल का यह कंपेडिशन होगा उसमें फीर दुबारा तीन-तीन लोग हैं जो यह फास सेकिंड थार्ड निकल इसने सबसे अच्छी सबसे बेस्ट टाइमिंग में सबसे बेस्ट नॉलेज में स्वीच दिया रिजंदर ठाकुर में और सेकिंड पे रहा है डिमपल शर्मा और थार्ड पे रहा है धीरज सूथ इन्होंने और इसके इलावा यह जो तीन लड़कें जो हमारी प्रजीशन ह बनी है आज की इस परसेंटेज की अधार पे हमने सेकिंड और थर्ड यह दो-दो करने हैं क्योंकि हमने टोटल पांच लोग जो है दिली लेके जाने हैं वहां से फिर तीन सेलेक्ट हो जाएंगे वह बैंगलार के लिए और आज जिंदर ठाकुर जो लड़का है वह सबसे अच्छी स्पीच है वो मेरे लिए भी चलो रिजल्ट जैजिस ने निकाला है उनका ही लेवल से रिजल्ट निकालने का और मेरे मुझे भी सबसे अच्छी स्पीच जो है रिजंदर ठाकुर की लगए बाकि सारे लड़के अच्छे